movie शुरू होती है और हम सबसे पहले एक हॉस्पिटल का सीन देख पाते हैं और वहीं हम मिलते हैं आज की लीड कैरेक्टर डायना से। हम देखते हैं कि डायना wheelchair पर चलकर ऑपरेशन थिएटर की तरफ भागते हुए आ रही है। दरअसल उसने अभी-अभी एक नवजात बच्ची को जन्म दिया है, लेकिन उसकी कंडीशन बहुत ज्यादा बुरी है। बहुत सारे डॉक्टर्स मिलकर उस बच्ची का कोई मेजर ऑपरेशन करने में लगे हुए हैं। डायना अपने आंखों के सामने ये सब कुछ देखकर बहुत ज्यादा परेशान हो जाती है। अपनी बेटी की इस हालत को देखकर उसकी आंखों से आंसू बहने लगते हैं। और अब यहीं पर सीन कट होता है। फिर हमें सत्रह साल आगे की कहानी दिखाई जाती है, जहाँ पर हम ये देख पाते हैं कि डियाना की बेटी अब काफी बड़ी हो चुकी है। डियाना ने अपनी बेटी का नाम Chloe रखा है। Chloe जो कि इस वक्त बहुत सारी परेशानियों से जूझ रही है, वो पैरालाइज्ड होने के साथ साथ डायबिटिक भी है। यहाँ तक कि उसे कई मेजर बीमारियां हैं जिससे कि उसे कंटिन्यूटी में मेडिसिन लेनी पड़ रही हैं। हम देखते हैं कि डियाना Chloe का बहुत ध्यान रखती है। वो उसे टाइमली मेडिसिन प्रोवाइड करती है जिससे कि वो अपनी लाइफ को नॉर्मली जी सके। आपको बता दूं कि Chloe बहुत टैलेंटेड है। वो एक अच्छी आर्टिस्ट होने के साथ साथ स्टडीज में बहुत तेज है। वो हमेशा काफी अच्छे मार्क्स स्कोर करती है और इसीलिए Chloe का ये सपना भी है कि वो यूनिवर्सिटी ऑफ वॉशिंगटन में पढ़े, जिसकी वजह से वो काफी ज्यादा मेहनत भी कर रही है और अब उसने फॉर्म भी फिल कर दिया है। अब Chloe को इंतजार है वहाँ का रिजल्ट आने का, लेकिन रिजल्ट की डेट निकल जाने के बाद भी उस तक कोई नोटिफिकेशन नहीं आता, जिसके कारण वो हताश हो जाती है। और वो ये भी समझ चुकी थी कि शायद उसका फॉर्म रिजेक्ट हो चुका है और वो सिलेक्ट ना होने के कारण उसके पास अभी तक कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आई है। एक दिन Chloe नॉर्मल डेज की तरह अपने घर में बैठकर अपनी मामा से कॉन्वर्सेशन कर रही थी कि तभी उसके घर पे ग्रोसरी का सामान डिलीवर होता है और इसी दौरान डियाना के फोन पे कॉल आ जाता है। डियाना कॉल अटेंड करने के लिए चली जाती है। वहीं दूसरी तरफ Chloe ग्रोसरी से आए सामान को देखने लगती है। दरअसल वो उस सामान में चॉकलेट्स ढूंढने की कोशिश कर रही थी, लेकिन तभी Chloe के हाथ में एक अजीब सी मेडिसिन लगती है जो कि उसकी ममा के नाम पे डिलीवर हुई थी। लेकिन जहाँ तक Chloe को पता है उसकी मोम को तो कोई बीमारी ही नहीं है, यहाँ तक कि वो कोई मेडिसिन भी नहीं लेती है। तो आखिर वो मेडिसिन है किस चीज की, ये देखकर वो सोच में पड़ जाती है। तभी डियाना के वापस आने की आहट होती है। Chloe फटाफट वो दवाई अंदर रख देती है। रात को Chloe जब बेड पर सोने के लिए जाती है तो डियाना उसे एक मेडिसिन देने के लिए आती है और वो मेडिसिन कोई और नहीं बल्कि वही ग्रीन कलर की मेडिसिन थी, जिसे देखकर Chloe थोड़ा हैरान रह जाती है क्योंकि ये दवाई तो उसके मॉम के नाम पर डिलीवर हुई थी, तो आखिर उसकी मदर उसे ये दवाई क्यों खिला रही है। ऐसा देखकर वो सोच में पड़ जाती है। उसके दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चन चल रहे थे, इसलिए वो अपनी माँ से पूछती है कि अगर ये दवाई मेरी है तो आखिर आपके नाम पर क्यों डिलीवर हुई। इस पर डियाना कहती है कि शायद ये गलती से हो गया होगा। अब Chloe भी ये समझ लेती है कि हाँ, मे बी ये बाय मिस्टेकन हो सकता है। सुबह होते ही Chloe को अपने सामने फिर से वही बॉक्स नजर आता है, जिसे देखते ही उसका दिमाग एक बार फिर से चलने लगता है। तभी Chloe इमीडिएटली उस डब्बे को उठाती है और इसके रैपर को खुरचने की कोशिश करती है। अब वो ये देखकर हैरान थी कि उस रैपर के नीचे भी एक और रैपर था, यानी कि ये रैपर झूठ मूठ ऊपर चिपकाया गया था। नीचे एक और रैपर को देखकर वो हैरान रह जाती है। अब कहीं न कहीं ना चाहते हुए भी उससे अपनी माँ पर डाउट होने लगता है। उसे समझ में आने लगा था कि कुछ न कुछ तो उसकी माँ उससे जरूर छुपा रही है, वो चाहे कोई भी बात हो।
अब Chloe अपने दिमाग में ये सोच लेती है कि उसे इस बात की तह तक जाना ही होगा कि आखिर उसकी माँ उससे क्या छुपा रही है। वो फटाफट उस दवाई को गूगल करती है। नेट ना होने की वजह से वो इन्फॉर्मेशन को नहीं निकाल पाती। लेकिन Chloe इस बात से पूरी तरह से अनजान है कि डियाना पीछे से उसे देख रही थी और यही रीजन था कि उसने वाईफाई को ऑफ कर दिया ताकि Chloe को उस मेडिसिन के बारे में जानकारी ना निकाल पाए। नेक्स्ट डे Chloe विंडो से देखती है कि उसकी माँ बाहर पौधों में पानी डाल रही है। Chloe झट से अंदर आती है और एक रैंडम कॉल लगाती है और बात करते वक्त सामने वाले पर्सन से रिक्वेस्ट करती है कि मैं आपको एक मेडिसिन का नाम बता रही हूँ, क्या आप मुझे इसके बारे में इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं, क्योंकि मेरे पास इस वक्त इंटरनेट नहीं है। वो दवाई का नाम ट्राइऑक्सिन बताती है। तभी सामने मौजूद पर्सन उसे सर्च करके बताता है कि ये दवाई हार्ट मेडिकेशन के लिए दी जाती है और ये किसी नॉर्मल इंसान को तो बिल्कुल नहीं प्रोवाइड कर सकते। ये मेडिसिन डॉक्टर की कंसल्ट पर ही प्रोवाइड की जाती है। Chloe के कलर पूछने पर वो आदमी उसे बताता है कि ये दवाई लाल रंग की होती है, लेकिन जो मेडिसिन Chloe के हाथ में थी वो तो हरे रंग की थी, पर नाम तो उसका ट्राइऑक्सिन था। ये सोच कर ही वो पूरी तरह से कंफ्यूजन में पड़ जाती है कि आखिर उसकी माँ उससे क्या छुपा रही है। अब डियाना अपने काम को फिनिश करके जैसे ही अंदर आती है, Chloe अपनी माँ से कहती है कि माँ मैंने बहुत दिनों से movie नहीं देखी, तो क्या आप हमारे साथ थिएटर चल सकती हैं? मुझे बहुत मन है कि मैं आपके साथ movie देखने के लिए जाऊं। डियाना भी उसकी बात मान लेती है और अब वो दोनों थिएटर पहुंच जाते हैं। बीच में ही Chloe अपनी माँ से कहती है कि मुझे थोड़ा वॉशरूम जाना है, मैं बाहर जा सकती हूँ। वो परमिशन लेकर वहाँ से बाहर आ जाती है। वहाँ से मौका मिलते ही वो फटाफट से पास के ही मेडिकल स्टोर में आ जाती है, जहाँ पर वो अपने साथ वही ग्रीन मेडिसिन छुपा कर लाई थी। वो उस फार्मासिस्ट को मेडिसिन दिखाती है और उसे कहती है क्या आप मुझे इसके बारे में इन्फॉर्मेशन दे सकती हैं? दरअसल ये मेडिसिन भी इसी मेडिकल स्टोर की थी और उस मेडिसिन को देखते ही फार्मासिस्ट पहचान जाती है। वो Chloe से कहती है कि मैं इसके बारे में तुम्हें ज्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं दे सकती क्योंकि ये दवाई तुम्हारी माँ के नाम पे रजिस्टर है। अब बड़ी ही चालाकी से Chloe फार्मासिस्ट से कहती है कि दरअसल मेरी माँ ने ही मुझे यहाँ भेजा है ताकि मैं इसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन निकाल पाऊँ। दरअसल हम दोनों मूड फ्रेश करने के लिए एक गेम खेल रहे हैं जहाँ पर हम तरह तरह की चीजों के बारे में इन्फॉर्मेशन निकाल रहे हैं। उसकी बातों पर यकीन करके फार्मासिस्ट कहती है इस दवाई का नाम ट्राइकोक्सिन नहीं बल्कि ये मेडिसिन टॉक्स के लिए ली जाती है और अगर कोई भी पर्सन इसे लंबे अरसे तक इस्तेमाल करता है तो वो पैरालाइज भी हो सकता है और अगर कोई ऑलरेडी पैरालाइज्ड है तो वो इसी कंडीशन में हमेशा बना रह सकता है। Chloe फार्मासिस्ट की इस बात को सुनकर पूरी तरह से दंग रह जाती है। इस वक्त उसके पैरों तले से तो जमीन खिसक गई थी। फार्मासिस्ट Chloe को बताती है कि ये मेडिसिन डॉग के लिए दी जाती है और अगर कोई भी इंसान इस मेडिसिन को लेता है तो वो पैरालाइज हो सकता है, इसलिए इस मेडिसिन को घर ले जाने से पहले हमें बहुत सुरक्षा बरतनी चाहिए ताकि ये मेडिसिन गलती से कोई इंसान न खा ले। उसकी ये सारी बातें Chloe को चौंका देने वाली थी क्योंकि हर रोज रात को Chloe की माँ उसे यही दवाई दे रही थी और उसके घर में तो कोई डॉग भी नहीं है। दरअसल Chloe बचपन से इसी दवाई का सेवन कर रही है। ये सब कुछ सोचकर ही Chloe की तबीयत बिगड़ने लगती है और तब तक वहाँ पर डियाना पहुँच जाती है। डियाना इमीडिएटली उसे एक इंजेक्शन देती है जिसके कारण वो बेहोश हो जाती है और अब वो उसे लेकर घर आ जाती है। वो इमीडिएटली Chloe को एक कमरे में लॉक कर देती है और खुद ये सर्च करने की कोशिश करती है कि आखिर किसी इंसान को लंबे अरसे तक पैरालाइज कैसे रखा जा सकता है। इधर जैसे ही Chloe को होश आता है वो डोर को पीटना शुरू कर देती है। वो अपनी मॉम से रिक्वेस्ट करती है कि डोर को खोल दे, लेकिन वो डोर नहीं खोलती। Chloe बहुत ज्यादा परेशान हो जाती है, इसलिए वो विंडो से ही बाहर निकलने का फैसला करती है। वो कैसे भी करके विंडो से बाहर की तरफ आती है और अपने हाथ में एक शोल्डर आयरन ले लेती है और अपने मुंह में पानी भर लेती है। वो दूसरे कमरे में लगी कांच की विंडो को शोल्डर आयरन से गर्म करती है और फिर अपने मुंह में भरा हुआ पानी उस विंडो पर फेंक देती है, जिसके कारण वो विंडो ग्लास ब्रेक हो जाता है। कांच के ब्रेक होते ही वो फटाफट से विंडो से होकर अंदर की तरफ आ जाती है। रूम के अंदर पहुंचते ही Chloe काफी ज्यादा घबराई हुई थी, जिसके कारण एक बार फिर से उसे डायबिटिक अटैक आ जाता है। वो जल्दी से अपना पंप ढूंढती है और फिर थोड़ी ही देर में अपने आप को रिलैक्स करके वहाँ से भागने की प्लानिंग करने लगती है। वो कमरे से बाहर निकल कर आती है, लेकिन वहाँ पर उसे स्टेयर्स को पार करना था। दरअसल इस वक्त उसकी मदर ने इलेक्ट्रॉनिक स्टेयर्स का कनेक्शन कट कर दिया था और वो तो पैरालाइज है, इसलिए वो स्टेयर से आसानी से नहीं उतर सकती। अब Chloe को कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था, इसलिए वो सबसे पहले अपनी wheelchair को नीचे की ओर फेंकती है और फिर बाद में खुद भी उन स्टेयर्स पर जंप लगा देती है। वो नीचे गिर तो जाती है, लेकिन उसे बहुत ज्यादा चोटें आ चुकी थी। लेकिन इस वक्त Chloe के पास अपनी चोट को सहलाने का समय नहीं था, इसलिए जल्दी से वो हिम्मत करके खड़ी होती है और अपनी wheelchair पर बैठकर बाहर की ओर भागती है। लेकिन उसका घर तो बहुत ही ज्यादा अजीब सी जगह पर था, जहाँ चारों तरफ कुछ नहीं था सिवाय जंगल के। वो चलते चलते जल्द ही रोड तक आ जाती है, जहाँ सामने से उसे गाड़ी आती हुई नजर आती है। अब Chloe मदद मांगने के लिए उस गाड़ी के सामने आ जाती है और वो गाड़ी थी एक पोस्टमैन की। वो पोस्टमैन Chloe को अपने सामने देखकर गाड़ी को रोक देता है। Chloe रोते रोते पोस्टमैन से रिक्वेस्ट करती है कि मुझे कैसे भी करके पुलिस स्टेशन पहुंचा दीजिए, मेरा वहां जाना बहुत ज्यादा जरूरी है। और ऐसा कहते हुए वो अपनी माँ के बारे में सब कुछ पोस्टमैन को बता देती है। लेकिन इससे पहले कि वो पोस्टमैन क्लियो को लेकर वहाँ से निकल पाता, वहाँ पर डियाना आ जाती है। डियाना पोस्टमैन को रोक देती है। वो उससे कहती है, मैं अपनी बेटी को घर ले जाने के लिए आई हूँ। तभी पोस्टमैन उससे झगड़ते हुए कहता है, लेकिन तुम्हारी बेटी तुम्हारे साथ घर नहीं जाना चाहती, वो पुलिस स्टेशन जाना चाहती है और मैं यहाँ पर उसकी मदद जरूर करूंगा। अब डियाना पोस्टमैन को मैनिपुलेट करने की कोशिश करती है, लेकिन वो उसकी बातों में नहीं आता। वो Chloe को अपनी गाड़ी में बिठाने के लिए जैसे ही टर्न होता है, पीछे से डियाना उसे एक इंजेक्शन लगा देती है, जिसके कारण वो वहीं पर बेहोश हो जाता है और जल्द ही वो अपनी बेटी को बेहोश करके वापस उसे घर ले आती है। डियाना एक बार फिर से Chloe को उसी कमरे में लॉक कर देती है। इस बार जब Chloe को होश आता है तो वो अपने आप को चारों तरफ से जंजीरों से बंधा हुआ पाती है और उससे अपने सामने एक अजीब सा लिक्विड दिखाई देता है, जो कि बहुत ही ज्यादा काले रंग का था। दरअसल ये लिक्विड डियाना ने Chloe के लिए बनाया था ताकि वो उससे हमेशा के लिए पैरालाइज कर सके। वहीं थोड़ा खोजबीन करने पर डियाना को कुछ डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं और ये डॉक्यूमेंट्स कुछ और नहीं बल्कि कॉल लेटर था, जो कि वॉशिंगटन की यूनिवर्सिटी से आया था, वो भी Chloe के लिए, क्योंकि उसका सिलेक्शन उस यूनिवर्सिटी में हो चुका था जहाँ पर वो हमेशा से पढ़ना चाहती थी। लेकिन डियाना ने उससे ये सब कुछ छुपाए रखा। ये सोचकर ही Chloe बहुत ज्यादा हैरान रह जाती है, क्योंकि उसे तो ऐसा लग रहा था कि उसका सिलेक्शन तो हुआ ही नहीं। तभी उन्हीं डॉक्यूमेंट्स में से Chloe को कुछ और डॉक्यूमेंट्स में मिलते हैं, जो कि उसी हॉस्पिटल के थे, यानी सत्रह साल पहले के।
जिसमें ये लिखा था कि डियाना की जो बेटी थी वो प्रीमेच्योर थी, जिसके कारण दो घंटे बाद ही उसकी डेथ हो जाती है। वहीं उन्हीं डॉक्यूमेंट्स में Chloe को एक पेपर की कटिंग भी मिलती है, जिसमें सत्रह साल पहले की खबर थी, जिसमें एक कपल की फोटो छपी हुई थी और उसमें ये लिखा था कि हॉस्पिटल से एक नवजात बच्ची गायब हो चुकी है। इतनी सारी चीजें सामने आते ही Chloe को सब कुछ अपने आंखों के सामने साफ साफ नजर आ रहा था। उसे पता चल चुका था कि डियाना की असली बेटी मारी जा चुकी है और Chloe उसकी अपनी बेटी नहीं बल्कि डियाना ने उसे चुराया था। Chloe ये सब कुछ देखकर ही फूट फूट कर रोने लगती है और तभी डियाना वहाँ आ जाती है। Chloe उस पर चिल्लाते हुए कहती है कि मुझे पता चल चुका है कि तुम मेरी माँ नहीं हो और तुम तो मुझे मारने की कोशिश कर रही हो। उसकी ये बातें सुनकर डियाना इमोशनल हो जाती है। वो नीज पर बैठकर क्लियो को समझाने की कोशिश करती है कि वो उसे मारना नहीं चाहती, बस उसे पैरालाइज रखना चाहती थी ताकि वो हमेशा उसके पास रह सके। डियाना अपनी बेटी से कहती है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, मैं तुम्हें कभी खोना नहीं चाहती और आज से मैं तुम्हें कोई भी मेडिकेशन नहीं दूंगी क्योंकि अब तो सारा सच तुम्हारे सामने आ चुका है, बस तुम मेरे साथ रहना। इस पर Chloe उस पर चिल्लाते हुए कहती है कि मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना, मुझे अपने पेरेंट्स के पास जाना है जो मेरे असली माँ बाप है। उसकी इन बातों को सुनकर डियाना गुस्से में आ जाती है। वो उसी काले लिक्विड को इंजेक्शन में भरती है। उसे ऐसा करते देख क्लियो घबराकर एक कबर्ड में छुप जाती है और वहीं रखी एक बोतल की दवाई को पी लेती है, जिसके कारण वो बेहोश हो जाती है। डियाना अपनी बेटी को इस हालत में देखकर फूट फूट कर रोने लगती है क्योंकि वो सच में क्लियो से बहुत प्यार करती थी, वो किसी भी कीमत पर उसे खोना नहीं चाहती थी। इस वक्त उसे ऐसा लग रहा था कि शायद उसने क्लियो को अपने से दूर कर दिया है, उससे कुछ हो न जाए, जिसके कारण वो जल्दी से उसे हॉस्पिटल लेकर जाती है, जहां पर डॉक्टर्स इमीडिएटली क्लियो का ट्रीटमेंट शुरू कर देते हैं, जिसके कारण जल्दी ही वो ठीक भी हो जाती है। जब क्लियो को होश आता है तो डियाना बाहर उसके सामने खड़ी हुई थी। इससे पहले कि डियाना अंदर आ जाए, Chloe पास में ही खड़ी नर्स से पेन और पेपर मांगती है। दरअसल वो उसे कुछ लिखकर बताना चाहती थी। अब Chloe और नर्स के बीच में कुछ कॉन्वर्सेशन हो पाती इससे पहले डियाना बाहर से फायर अलार्म बजा देती है, जिसका कारण ये था कि वो अपनी बेटी को यहाँ से लेकर जा सके और वो नर्स उससे कुछ बात न कर पाए। अब फायर अलार्म बजते ही नर्स इमीडिएटली वहाँ से बाहर चली जाती है। उसके जाते ही डियाना झट से अंदर आ जाती है। अब वो बिना देर के हुए जल्दी से अपनी बेटी को wheelchair पे बिठाती है और उससे वहाँ से लेकर बाहर आने लगती है। इधर नर्स वापस जैसे ही Chloe के रूम में आती है, वो पेशेंट को वहाँ न देखकर थोड़ा हैरान रह जाती है। फिर बेड पर पड़ी उसी नोटबुक को देखती है जिसमें Chloe ने कुछ लिखा था। Chloe ने उस नोटबुक पर मॉम लिखकर डेंजर का साइन बनाया था। ऐसा देखकर ही नर्स ये समझ जाती है कि कुछ न कुछ तो गड़बड़ जरूर चल रहा है। अब नर्स बिना देर के हुए Chloe की बात को हायर अथॉरिटी तक पहुंचा देती है। इधर डियाना अपनी बेटी को लेकर वहां से भाग रही थी और अब जैसे ही वो स्टेयर्स की तरफ आती है कि उससे पहले वहां पर सिक्योरिटी आ जाती है और वहां ऑफिसर्स आकर इमीडिएटली उस पर गन पॉइंट कर देते हैं। डियाना भी अपने बचाव में गन निकाल लेती है। डियाना सबको डराते हुए कहती है कि तुम सब सामने से हट जाओ, मैं सिर्फ और सिर्फ अपनी बेटी को अपने पास रखना चाहती हूँ, वो चाहे जैसे भी रहे, और मुझे अपनी बेटी से कोई नहीं छीन सकता, तुम लोग भी नहीं। लेकिन उनमें से एक ऑफिसर डियाना के शोल्डर पर गोली मार देता है, जिसके कारण गन उसके हाथ से छूटकर नीचे गिर जाती है।
ऑफिसर्स जल्द ही डियाना को अरेस्ट कर लेते हैं और Chloe को रेस्क्यू करके वहाँ से ले जाते हैं। और अब यहीं से कहानी एक बार फिर से सात साल आगे का रुख मोड़ लेती है, जहाँ पर हम Chloe को देखते हैं जो कि इस वक्त काफी बड़ी हो चुकी है और सात साल के बाद आज वो डियाना से जेल में मिलने के लिए आई है। वो आज भी wheelchair पर बैठ कर आई है, लेकिन फिर भी वो अपने कोशिशों के चलते कुछ कदम अपने पैरों पर चल सकती है, यानी कि धीरे धीरे वो रिकवर कर रही है। वो अपने पैरों से चलकर डियाना के रूम तक पहुंचती है और वहां पर उसे बताती है कि मैंने अपने असली माँ बाप को ढूंढ लिया है और अब मैं भी उनके साथ रहती हूँ। मैंने तो शादी भी कर ली है और मेरे भी बच्चे हैं। ओवरऑल मैं अपनी जिंदगी में बहुत खुश हूँ। वो उसे टॉन्ट मारते हुए कहती है, वैसे तो तुमने मुझे जिंदगी में बहुत तकलीफें दी, लेकिन फिर भी मैं अपने कोशिशों के चलते आगे बढ़ रही हूँ। और अब वो अपने मुंह में छुपी हुई उसी टैबलेट को निकालती है जो डियाना उसे बचपन में दिया करती थी। वो उससे कहती है, ये मैं तुम्हारे लिए लाई हूँ। और ऐसा कहते ही वो उससे उस टैबलेट को खिला देती है ताकि वो भी पैरालाइज होकर हमेशा के लिए यहीं रह सके और किसी और की जिंदगी ना बर्बाद कर सके। और इसी के साथ ये movie यहीं पर एंड हो जाती है। सो फ्रेंड्स, आपको ये movie कैसी लगी हमें ये comment सेक्शन में जरूर बताएं। और अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए आगे ऐसी ही इंटरेस्टिंग सी मूवीज को लाते रहें, इसके लिए comment करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching the video.